Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम स्टार्ट कर चुके हैं क्लास सिक्स का Science, जिसका सब चैप्टर नंबर फर्स्ट अभी हम पढ़ रहे हैं। उससे पहले हम चैप्टर की स्टार्ट करें, स्टार्टिंग करें, उसके पहले ज़रूरी है कि हमारे और टीचर्स से एक बार हम रूबरू हो जाएं। तो ये हैं हमारे सारे धुरंधर टीचर्स जो कि आपको maths, English, Hindi and social and English पढ़ाते हैं। वेल, इन सब का साथ होगा तभी आप होंगे कामयाब अपने एग्जाम्स में। तो चलिए इसी अच्छी बात से हम शुरुआत कर देते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, जो है चैप्टर नंबर 1 का। वेल, इस जो टॉपिक है इसमें हमें पढ़ना है plant parts and animal product as food, कि प्लांट के कौन-कौन से पार्ट्स हैं और एनिमल के कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनका यूज हम food की तरह करते हैं। पहले से स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ें खाते हैं। वेल, ब्रेकफास्ट होता है तो कई बच्चे आलू के पराठे खाना पसंद करते हैं, कई बच्चे एग खाना पसंद करते हैं। जब लंच होता है तो कुछ और खाते होंगे, ब्रेकफास्ट में कुछ पोहे खाते होंगे, या फिर आज भी आप लोगों ने अलग-अलग तरीके का ब्रेकफास्ट किया होगा। लंच में भी हम अलग-अलग तरीके का लंच लेते हैं, कभी हमने सब्जी खा ली, सब्जी में भी हम डिफरेंट तरीके की वेजिटेबल्स का यूज़ करते हैं। क्या ऐसा ज़रूरी है कि वैरायटी ऑफ वेजिटेबल्स का ही यूज़ करें? तो आप बोलेंगे जी हाँ ज़रूरी है, क्योंकि अगर मम्मा आपको 2-3 दिन तक लगातार एक जैसी वेजिटेबल देती रहे तो आप बोर हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं? अगर सुबह भी आलू, शाम को भी आलू और हर टाइम आलू आलू खा करके तो आप आलू भी बन जाएंगे, है कि नहीं? तो भाई हमारे खाने को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए और ये बोरिंग ना हो हमारा खाना, इसके लिए तो वैरायटी ज़रूरी है ही। साथ ही साथ हमें अलग-अलग food से मिलता है अलग-अलग तरीके का न्यूट्रिशन। तो ये न्यूट्रिशन क्या होता है, इसके लिए हम चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे। बट अभी बारी ये आती है कि जो आप अलग-अलग तरीके की वेजिटेबल्स खाते हो, ठीक है, वो प्लांट का कौन सा पार्ट होता है। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में एक सवाल होगा कि हम तो सिर्फ फ्रूट खाते हैं प्लांट से मिलने वाला, या फिर उसकी लीव्स को खाते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हम बहुत सारी ऐसी वेजिटेबल्स खाते हैं जिनके बारे में हमने पहले शायद ही कभी सोचा हो कि हाँ वो रूट्स भी होती हैं, कुछ स्टेम होती हैं, कुछ लीव्स होती हैं, इवन कुछ तो प्लांट का फ्लावर भी होती हैं। तो ये सारी वेजिटेबल्स आप खाते हैं, फ्रूट तो आप खाते ही हैं, लेकिन आपको ये भी जान के जा-, आ, हा-, हैरानी होगी कि जो फ्रूट आप खाते हैं वो भी आप in a form of vegetable खा लेते हैं। तो चलिए इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले हम ये जान लेते हैं कि हमारा जो प्लांट होता है उसके किस पार्ट को हम क्या कहते हैं। जनरली हम ये तो जानते हैं कि लीव्स क्या होती है, फ्लावर्स क्या होते हैं, प्लांट से मिलने वाला फ्रूट कौन सा होता है, लेकिन कई बार हमें कंफ्यूजन हो जाता है कि, आ, इसके स्टेम क्या होती है और भी इसमें कई चीज़ें होती हैं जिनके बारे में, जिनके नामों के बारे में हमें नहीं पता होता। तो चलिए उनके नेम्स के बारे में ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे सबसे पहले मैं बताऊं तो स-, आ, एक प्लांट में 6 एडिबल पार्ट्स होते हैं, मतलब जिसको आप खा पाए। ओके, तो ये कौन-कौन से होते हैं तो जरा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर जितने भी नाम दिए हुए हैं ये सभी नाम प्लांट के पार्ट्स के बारे में बता रहे हैं और जो एडिबल पार्ट्स हैं उनके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी, लेकिन पहले हम प्लांट की थोड़ी इंफॉर्मेशन निकाल लेते हैं। जैसे हमारे बॉडी पार्ट्स तो आपको पता ही है, ये आईज है, ये ईयर्स है, ये माउथ है, लिप्स है, तो ऐसे ही हमें प्लांट के बारे में पता होना चाहिए, है कि नहीं? तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं बिल्कुल इसकी जानकारी लेना। तो देखिए, सबसे पहले तो ये होती है सुंदर सुंदर से कलरफुल पेटल्स वाले फ्लावर, ठीक है, ये आपको अलग ही दिख जाएंगे। फ्लावर को आप रिप्रोडक्टिव पार्ट भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? रिप्रोडक्टिव पार्ट, क्योंकि इन फ्लावर्स की मदद से भी जो प्लांट है, नया प्लांट ग्रो करता है या फिर उसका रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। उसके बाद आता है फ्रूट। इन फ्रूट से हमें सीड्स भी मिलते हैं, तो बहुत सारे ऐसे प्लांट्स जिनके हम सीड्स को भी खाते हैं वो आपको इनके फ्रूट से मिल जाते हैं। क्लियर? इसके बाद ये जो बीच वाला पोर्शन होता है जो कि आपको थ्रू आउट पूरे प्लांट में दिखेगा, जनरली जो ग्रीन कलर का होगा, ये ग्रीन कलर का ये जो पार्ट है इसे हम कहते हैं स्टेम। क्या कहते हैं? स्टेम। ओके, देन उसके बाद है सुंदर सुंदर सा ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर जिसके बारे में आप जानते ही हैं, वो होती है लीफ। क्या होती है? लीफ। तो ये लीफ ग्रीन कलर की ही क्यों होती है? क्योंकि इनमें होता है क्लोरोफिल, जिसके कारण इनका जो कलर है वो ग्रीन दिखता है। आप अभी आगे वाली क्लास में जब पढ़ोगे कि कैसे ये जो प्लांट है अपना food बनाते हैं, तब हम आपको बताएंगे कि इस लीफ के अंदर क्या-क्या होता है। इस लीफ के अंदर आपको जान के बड़ा मजा आएगा। इसमें होता है स्टोमेटा, क्लोरोफिल, जो कि इसको ऑक्सीजन लेने और, अ, ऑक्सीजन देने और कार्बन डाइऑक्साइड लेने में हेल्प करता है और साथ ही साथ food को प्रिपेयर करने में भी, ठीक है। तो खैर ये थोड़ी बात की कहानी है। फिलहाल अभी हमें तो प्लांट्स के पार्ट्स के बारे में समझना है, ये प-, पार्ट्स करते क्या है इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो भाई ये जो प्लांट है ये लीफ है। अब इतनी चीजें तो आप सबको पता ही थी कि ये फ्लावर है, ये फ्रूट है, ये स्टेम है और ये लीफ है। लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ नोड या इंटरनोड क्या होता है। कई लोगों को इसके बारे में जानकारी मिलना जरूरी होगा, ठीक है, तो चलिए हम बता देते हैं। तो नोड वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट से लीफ बनती है या जिस पॉइंट से लीफ निकलती है, या एक लीफ निकल सकती है या बंच ऑफ लीव्स जिस पॉइंट से निकलती है उसे हम कहते हैं नोड। ओके, अब इसके बाद इंटरनोड लिखा हुआ है, तो इंटरनोड का मतलब होता है दो नोड के बीच का जो डिस्टेंस होता है या ये जो पाथ होता है इनके बीच का, इसे हम इंटरनोड कहते हैं। ओके, देन उसके बाद एक और छोटी सी चीज यहाँ लिखी है, वो है बड। अब ये जो बड है ना, ये स्टेम में भी कन्वर्ट हो सकता है, फ्लावर में भी कन्वर्ट हो सकता है, ओके, और तो और इस ये छोटी-छोटी लीव्स में भी कन्वर्ट हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि किस टाइप का बड है। इसी बड को कई प्लांट में अगर आप डायरेक्टली कट कर दो और सॉइल में लगा दो तो यहाँ से एक नया प्लांट बनना शुरू हो जाता है। तो बड एक छोटा सा स्ट्रक्चर जो कि बड़ा होकर के या तो स्टेम या लीफ या फ्लावर बन जाएगा, ओके, उसे हम बड कह सकते हैं। जनरली ये जो बड रिप्रेजेंटेशन किया जाता है किसी भी डायग्राम में जहां पर बड बनाया जाता है, उसका मतलब ये होता है कि वहां से एक नई छोटा सा स्टेम निकल करके या एक नया ब्रांच निकल करके आएगा और वहां से नई लीव्स प्रोड्यूस होगी, ओके। तो किसी भी स्ट्रक्चर की स्टार्टिंग से पहले एक छोटा सा बड वहां क्रिएट हो जाता है। अब उसके बाद नीचे, ये तो सब सॉइल के ऊपर की कहानी थी, ठीक है। अब नीचे की तरफ सॉइल में क्या होती है, तो भाई नीचे की तरफ होती है हमारी रूट्स। अब रूट में भी दो चीजें सी देखिए आप, एक है प्राइमरी रूट और नीचे लिखा हुआ है सेकेंडरी रूट। तो प्राइमरी रूट कैसी होती है, जो इस तरह से नीचे वर्टिकली जाती है, ठीक है। कैसी वर्टिकली जाती है मैं आपको दिखाती हूँ। वेल, जो इस तरह से नीचे वर्टिकल जाए, ओके, तो ये रूट्स हमारी प्राइमरी रूट्स होती है। और इन रूट से जब हमारी और छोटी-छोटी रूट्स निकलना शुरू हो जाती है तो इन रूट्स को हम कहते हैं सेकेंडरी रूट, ओके। तो प्राइमरी रूट मतलब इनिशियली जो रूट आपके, अ, ग्रो होकर के सॉइल के अंदर जाएगी और उसके बाद इसमें जो सब रूट्स निकलती हैं और सारी सारी, तो ये सारी हमारी सेकेंडरी रूट कहलाती है। प्राइमरी रूट मतलब किसी भी प्लांट के ग्रोथ के लिए जो इनिशियल न्यूट्रिशन है वो इन्हीं रूट से जाता है। और सेकेंडरी रूट कब बनती है, जब प्लांट और ज्यादा बड़ा हो जाता है और धीरे-धीरे ये सॉइल को पकड़ना जकड़ना शुरू कर देता है। तो अगर एक प्लांट की बात की जाए तो उसमें दो तरीके के हिस्से होते हैं या दो तरीके के पार्ट्स होते हैं। एक होता है रूट सिस्टम और एक होता है shoot system. Root system soil के अंदर और शूट सिस्टम सॉइल के ऊपर की तरफ होता है। तो चलिए प्लांट, प्लांट के बारे में इतनी कहानी हमारे लिए काफी थी। अब हमें क्या पढ़ना है, हमें तो पढ़ना है भाई प्लांट के पार्ट्स जो कि हम food की तरह खाते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से पार्ट्स हैं, तो सबसे पहला तो होता है सीड। ओके, सीड जो कि आपके प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, इसे हम खाते हैं। अब आपने कौन-कौन सी सीड्स खाई होंगी? सो, आपने फेन्यूग्रीक सीड्स खाई होंगी। मेथी की जो दाने होते हैं, जो कि सीड्स होते हैं, वो आप खाते हैं। कैसे खाते हैं? वेल, आपने कई बार सांभर तो खाया ही होगा, तो इडली सांभर में आपको आखिरी में छोटे-छोटे से पीसेस दिखते होंगे, वो होती हैं मेथी की सीड्स या फेन्यूग्रीक सीड्स, जिनका यूज हम बहुत सारी सब्जियों को बनाने में या करीज को बनाने में करते हैं। ओके, तो हम प्लांट के सीड्स का भी यूज करते हैं।
देन और कहाँ प्लांट के सीड का यूज करते हैं, तो सनफ्लावर जो सीड्स होते हैं उन सनफ्लावर सीड्स की मदद से हम ऑयल बनाते हैं। सोयाबीन सीड्स की मदद से भी हम ऑयल बनाते हैं। ओके, तो मतलब हर तरीके से हम सीड का यूज कर रहे हैं, डायरेक्ट स्पाइसेस के तरह भी और उनकी हेल्प से ऑयल निकाल कर भी। ओके, देन होता है रूट। ओके, तो बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं, जैसा कि हमने हमारे प्रीवियस टॉपिक में पढ़ा था, बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जिनके हम रूट को खाते हैं। ओके, जैसे कि कौन कौन से, तो आपने देखा होगा कैरेट, तो कैरेट एक्चुअल में रूट है, एक आप कह सकते हो कि वो एक प्राइमरी रूट है जिसमें छोटे छोटे से सेकेंडरी रूट्स रहते हैं, तो उसको भी आप खाते हैं। Okay, so the root are the part of the plant typically underground providing water and nourishment. तो अंडरग्राउंड पार्ट होता है लेकिन इसको भी हम food की तरह खाते हैं। देन है स्टेम। सो मेन बॉडी जो होती है, ये जो स्टेम होता है इसे भी हम खाते हैं। ओके, देन उसके बाद है लीव्स। तो बहुत सारी लीव्स हैं, जैसे स्पिनच है, फेनुग्रीक जैसे मैंने अभी आपको बताया, इन सभी को, ये सभी क्या है, ये सभी लीव्स है, इन सभी को आप वेजिटेबल की तरह खाते हैं। और आपने कई बार पालक का सूप तो पिया ही होगा, स्पिनच सूप तो पिया ही होगा, तो ये सब क्या है, ये सब लीव्स हैं जो कि प्लांट की होती हैं, तो हम लीफ भी खा सकते हैं। देन उसके बाद फ्रूट। ओके, तो फ्रूट किसी भी प्लांट का आप खाते हैं, फ्रूट के फॉर्म में तो खाते ही खाते हैं। अब वेजिटेबल के फॉर्म में कैसे खाते हैं, तो वो जो आपकी चिली होती है वो एक्चुअल में किसी प्लांट का रिप्रोडक्टिव पार्ट ही होती है। दैट मीन्स कि वो फ्रूट होती है क्योंकि उसके अंदर सीड्स भी मिल जाते हैं हमें, तो हम वो भी खाते हैं in a form of vegetable and in a form of fruit. Fruit के फॉर्म में तो हम बहुत सारे तरीके के खाते हैं, मैंगोज खाते हैं, ग्रेप्स खाते हैं, पाइनएप्पल खाते हैं, ठीक है, तो ये सभी फ्रूट्स हैं। ओके, देन आता है फ्लावर। तो क्या हम फ्लावर भी खाते हैं? जी हाँ, हम फ्लावर खाते हैं। अब जो कॉमन फ्लावर है, जैसे आपने सुना होगा आपके कैबेज का आपने नाम सुना होगा, कॉलीफ्लावर का आपने नाम सुना होगा, ये सभी क्या है, ये सभी फ्लावर है प्लांट के। एंड इसके अलावा बनाना, बनाना का जो फ्लावर होता है उसे भी हम खाते हैं, वो भी एडिबल होता है। ओके, तो इसका मतलब कि किसी एक प्लांट के बहुत सारे पार्ट्स हैं जिनको हम खा सकते हैं और हम खाते आ रहे हैं डिफरेंट फॉर्म ऑफ वेजिटेबल्स में और फ्रूट्स में। ओके, सो जैसे अब एक प्लांट जो है उसके कई सारे पार्ट्स एडिबल हो सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप एक ही चीज को खा सके। जैसे कि बनाना प्लांट को देखिए, बनाना प्लांट की हेल्प से हमें फ्रूट मिलता है बनाना। इसका जो स्टेम है वो भी खाया जाता है, उसकी वेजिटेबल्स बनाई जाती हैं। देन उसके बाद उसका फ्लावर जो है वो भी food की तरह यूज किया जाता है। तो है ना इंटरेस्टिंग कि बनाना प्लांट की इतनी सारी चीजें खाई जा सकती हैं। दैट मीन्स कि जरूरी नहीं है कि किसी एक प्लांट की कोई एक पर्टिकुलर चीज को ही खाया जाए, हो सकता है कि उसके बहुत सारे यूजेस हो, उसका फ्लावर भी यूजफुल हो, उसका स्टेम भी यूजफुल हो, जैसा कि बनाना प्लांट। देन होता है मस्टर्ड। सो वेल मस्टर्ड के बारे में तो आपने सुना ही होगा, हम उसके सीड्स का यूज करते हैं ऑयल के लिए, मस्टर्ड ऑयल बनाते हैं, ओके। एंड उसके फ्लावर्स का यूज हम कर सकते हैं डायरेक्ट खाने के लिए, ओके। तो इनके फ्लावर्स भी यूज किए जाते हैं, इनकी सीड्स भी यूज की जाती हैं, ओके। साथ ही साथ इसके जो लीव्स हैं वो भी हम यूज करते हैं। तो इनकी जो मस्टर्ड लीफ होती है उसकी भी भाजी बनाई जाती है, उससे भी वेजिटेबल बनाया जाता है। देन उसके बाद पंपकिन। पंपकिन का जो फ्रूट है, जो इटसेल्फ पंपकिन है, वो एक फ्रूट है जिसको आप वेजिटेबल फॉर्म में तो खाते ही खाते हैं, साथ ही साथ पंपकिन फ्लावर को भी हम खा सकते हैं। देन उसके बाद कोरिएंडर। तो कोरिएंडर तो भाई आपने देखी ही होगी, ग्रीन ग्रीन सी छोटी छोटी सी जो लीव्स है आपने अपने पोहे के ऊपर देखी होंगी, या बहुत सारी वेजिटेबल्स के ऊपर आप कोरिएंडर्स डालते हैं। तो इनका यूज आप डेकोरेटिव पार्ट की तरह तो करते ही हो, साथ ही साथ इनकी सीड्स का यूज, इसके स्टेम का यूज और लीव्स का यूज तो हम करते ही हैं। कोरिएंडर की सीड्स का यूज हम स्पाइसेस में करते हैं, उसके स्टेम का यूज करते हैं, और तो और इनके लीव्स का यूज तो हमने आपको बता दिया, ओके। तो इसका मतलब कि किसी एक प्लांट के बहुत सारे पार्ट्स जो है वो एडिबल हो सकते हैं। तो इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा कि कभी पूछा जाए आपसे कि क्या किसी एक प्लांट का सिर्फ एक ही पार्ट खाया जा सकता है, तो जी नहीं, डिपेंड करता है कि प्लांट किस तरीके का है, उसके अकॉर्डिंग हम उसके कोई से भी पार्ट को खा सकते हैं, एक दो तीन कितने भी पार्ट्स, ओके। तो चलिए ये तो हमने जान लिया कि भाई कौन से ऐसे कुछ प्लांट्स हैं जिनके हम बहुत सारे पार्ट्स को खा सकते हैं। अगर मैंने कुछ मिस किया हुआ है या अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि और कौन से ऐसे प्लांट्स हैं जिनके और बहुत सारे पार्ट्स को आप खा सकते हैं। चलिए, सो यहाँ पे आपकी एक्टिविटी नंबर फोर आ चुकी है। एक्टिविटी नंबर फोर में आपको ये बताना था कि कोई एक पर्टिकुलर डिश आपको दी हुई है, food आपको दिया हुआ है, आपको ये बताना है कि उसके इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या है और उस इंग्रेडिएंट्स का सोर्स क्या है। सोर्स का मतलब कि वो पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट है क्या, कहाँ से आया है, क्या वो प्लांट है, क्या वो सीड है, ये सारी चीजें आपको बतानी ही, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं ब्रिंजल करी के बारे में। सो ब्रिंजल करी के लिए क्या-क्या जरूरी है, तो सबसे पहले तो हमें चाहिए ब्रिंजल चाहिए, ऑयल चाहिए, और क्या-क्या चीजें चाहिए। तो हो सकता है कि कुछ सारी चीजें तो यहाँ पर लिखी हुई हो, कुछ इसमें मेंशन ना हो तो वो आप बता सकते हैं, जैसे ब्रिंजल, अनियन, टमाटो, टमाटोज का यूज करेंगे आप, पोटैटोज का यूज करेंगे, <clears throat> इसके अलावा ऑयल का यूज करेंगे, स्पाइसेस का यूज करेंगे।
तो सबसे पहले जैसे ब्रिंजल है, तो ब्रिंजल किसी प्लांट का क्या पार्ट होता है, ठीक है। तो ब्रिंजल का आपने प्लांट देखा होगा, ब्रिंजल किस कलर का होता है, डार्क, आप कह सकते हो डार्क ब्लू या हल्का सा ब्लैकिश कलर का होता है, ब्लैक कलर का देखा होगा। ओके, तो ये ब्लैक कलर का आपको कब मिलता है, जब एक छोटा सा फ्लावर आता है पर्पल कलर का, देन वो पर्पल कलर का फ्लावर जो है वो धीरे धीरे फ्रूट में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। दैट मीन्स ये कौन सा पार्ट है, ये है आपका फ्रूट। ओके, तो ब्रिंजल के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रूट प्लांट। देन उसके बाद हम अगर उसमें चिली का यूज कर रहे हैं तो चिली अगेन क्या है, चिली भी फ्रूट है। ओके, एंड इसके बाद हम इसमें ऑयल यूज़ करते हैं, जैसे कि हम ग्राउंड नट का यूज़ कर सकते हैं, मस्टर्ड का, सोयाबीन का। तो ये सब क्या है, तो ये सभी हमारे सीड्स हैं। हम पोटैटो का यूज़ करते हैं या फिर अनियन का यूज़ करते हैं, तो चाहे आप पोटैटो यूज़ करो या अनियन यूज़ करो, तो ये सभी क्या हैं, ये सभी रूट्स हैं। दैट मीन्स कि अगर हम कोई भी food प्रिपेयर करते हैं तो उसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं, इंग्रेडिएंट्स मतलब वो सारे food मटेरियल जिनसे मिलकर के आप food प्रिपेयर कर रहे हो, ओके, तो वो सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो प्लांट के अलग-अलग पार्ट से मिलकर के बने होते हैं। दैट मीन्स कि अगर हम food वैरायटी की बात करें तो उसमें food के अलग-अलग पार्ट मिलकर के अलग-अलग तरीके के food वैरायटीज को बना सकते हैं। ओके, ऐसे ही अगर हम एग्जाम्पल देखें पोटैटो करी का, तो पोटैटो करी के लिए हमें क्या चाहिए, पोटैटो करी के लिए हमें चिली चाहिए, ज़ीरा चाहिए, हल्दी चाहिए, ऑयल, मस्टर्ड, सोयाबीन, किसी का भी ऑयल हो सकता है। इसके अलावा आप टोमेटो भी लिख सकते हैं। तो टोमेटो क्या होगा, अगेन अगर टोमेटो की बात करूँ तो टोमेटो अगेन एक फ्रूट प्लांट, प्लांट का फ्रूट होता है। चिली जैसे अगर हम इसमें यूज़ करें तो वो भी फ्रूट है। जीरा, जीरा कैसे मिलता है, तो आपको जीरा का एक प्लांट होता है जिसका जो फ्रूट है वो जीरा देता है। हल्दी, हल्दी क्या है, तो हल्दी एक्चुअल में रूट है। अगर आपने कभी मार्केट गए होंगे, आपने विजिट किया होगा, तो आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। आपको हल्दी मिलेगी लेकिन सूखी हुई नहीं, वो रूट फॉर्म में अलग से दिख जाती है। आप जब उसे तोड़ करके देखोगे तो बहुत खूबसूरत सा ऑरेंज कलर होता है इस रूट का। ओके, तो ये जो हल्दी है ये एक रूट है जो कि हम स्पाइसेस की तरह करते हैं। और हल्दी जो है हम बहुत सारी जगहों पर अगर किसी को कफ या कोल्ड है तो वो मेडिकल, अ, मेडिक, मेडिसिन की तरह भी यूज़ की जाती है। ओके, देन उसके बाद ऑयल, ऑयल कैसा भी हो सकता है, मस्टर्ड ऑयल, सोयाबीन ऑयल, कोई सा भी ऑयल हो, वो सभी किससे मिलकर के बना होता है, सीड की हेल्प से। क्लियर। इसके बाद अरहर दाल, ठीक है, इसे अरहर, रहर या तुअर कोई भी दाल कहा जा सकता है। अगर आपको ये दाल प्रिपेयर करनी है तो कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इसके लिए दाल होती है, रहर दाल, तुअर दाल, कुछ भी कह लीजिए। इसमें चिली, जीरा, अदरक, हल्दी या मस्टर्ड, सोयाबीन ऑयल, ये सब आप यूज़ करेंगे। तो रहर दाल कहाँ से मिलेगी, तो ये किसी लिग्मिनस प्लांट का, ओके, क्या होता है, ये किसी भी प्लांट का सीड होती है। ओके, देन उसके बाद चिली, चिली क्या होता है? फ्रूट। जीरा, जीरा की बात करें तो मैंने अभी आपको बताया था जीरा क्या होता है, फ्रूट होता है। अदरक, अदरक क्या होती है? अदरक जो जिंजर है आपका, ये रूट होती है। देन उसके बाद हल्दी, हल्दी अगेन रूट है। ऑयल आपको सीड से मिलेगा। तो इस एक्टिविटी में हमें यही करना था, हमें ये देखना था कि प्लांट के कौन-कौन से पार्ट की हेल्प से हम food बनाते हैं और उसके इंग्रेडिएंट्स जब पूरे बन जाते हैं तो वो इंग्रेडिएंट्स प्लांट के किस पार्ट से निकल करके आते हैं। ओके, तो अब इन इस टॉपिक से आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी कि प्लांट का सिर्फ एक ही पार्ट काफी नहीं होता कि सिर्फ हम उसके फ्रूट को खा रहे हैं या सिर्फ हम उसके लीव्स को खा रहे हैं। प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स ईडेबल हो सकते हैं। एक ही प्लांट के दो से ज्यादा भी हो सकते हैं या एक होगा किसी प्लांट के दो भी हो सकते हैं। Okay, so I hope plant के पार्ट्स के बारे में आपको अब ये चीज क्लियर हो गई होगी कि आप उसका stem, leaf, root, flower, seeds, anything सब कुछ खा सकते हैं। क्लियर? वेल, अगर आपको टेस्ट करना है किसी भी प्लांट का तो डायरेक्ट आप उसे टेस्ट ना करें। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि कुछ प्लांट जो है वो पॉइजनस हो सकते हैं, हमारी बॉडी के अकॉर्डिंग नहीं हो सकते। तो किसी भी प्लांट को टेस्ट करने से पहले बहुत जल्दबाजी ना करें, अपने बड़ों से ज़रूर पूछ लें कि हम ये पर्टिकुलर प्लांट का कौन सा पार्ट खा सकते हैं। क्लियर हो गई ये बात? क्योंकि हर प्लांट का हर पार्ट एडिबल नहीं होता। ओके, सो यहाँ पर यही प्रिकॉशंस दिया हुआ है, do not try to taste unknown plants around you to see if they are edible. Some plants could be poisonous. Her plant को नहीं खाना चाहिए, कुछ पॉइजनस भी हो सकते हैं। क्लियर हो गई बात? तो आई होप आज के इस टॉपिक से आपको ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा कि प्लांट के कौन से पार्ट्स हैं जिन्हें हम खा सकते हैं। अब बारी आती है animal products की। तो वेल, एनिमल्स के बारे में या तो हम मीट या चिकन का यूज करते हैं, जिसमें हम बहुत सारे अलग-अलग लोग अलग-अलग टाइप के एनिमल्स को खाते हैं। कुछ लोग सी food को खाना पसंद करते हैं, क्रैब्स को खाना पसंद करते हैं। ओके, और एनिमल से हमें और कौन सी चीज़ मिलती है? तो एनिमल से हमें जो सेकेंडरी चीज़ मिलती है वो मिलती है एग। ओके, तो एग हमें जनरली हम इंडिया में चिकन एग को प्रेफर ज़्यादा करते हैं। ओके, सो एनिमल्स के प्रोडक्ट कौन-कौन से होते हैं? तो एनिमल के आपको meat, chicken and egg. Okay, और जितने आपके पोल्ट्री फॉर्म से आने वाली चीज़ें हैं जैसे मिल्क है या उससे बनने वाले सारे प्रोडक्ट्स जो है वो हमें एनिमल से ही मिलते हैं। तो इस टॉपिक से प्लांट एंड animal product से हमें ये समझ में आया कि हमारे पास भाई वैरायटी कहाँ से आती है। तो वैरायटी आती है अलग-अलग तरीके के प्लांट से और उन प्लांट के अलग-अलग पार्ट से। क्लियर हुआ ये पॉइंट? चलिए, तो अब हम हमारे चैप्टर को कि इस टॉपिक को यहाँ पे खत्म करेंगे और नेक्स्ट टॉपिक पर मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में।
वेल, तब तक के लिए आपको क्या करना है, इन वीडियोस को ज़रूर शेयर करना है अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो किसी और क्लास में भी है। क्यों? क्योंकि हमारे पास है 100% फ्री क्लासेस किंडरगार्टन से क्लास 12 तक। साथ ही साथ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, पसंद आया है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो तुरंत आप तक पहुंच जाए। हम मिलेंगे इसी चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक के साथ हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.